दोस्तो, आई त्कूश करने वाले हैं कि यूईस का Egction होने जा रहे। 5 O Nॉम्बर कोiry यूएस का इसी वजय से उपके अंसर्टिनिटी यहाँ पर हमें देखने को मिली है। लास्ट अक्टूबर में आपने देखा होगा, FIIs ने करीब 98,000 क्रोड की सेलिंग यहाँ पे की है, इसका मुख्य कारण यही है कि market किसी भी uncertainty को यहाँ पे बिलकुल भी पसंद नहीं करती है, और US के जो election होते हैं दोस्तों वो world level पे होते हैं, मतलब कि पूरी world की economics और world की overall ज जो है, impact दिखाती है, और अपनी Indian stock market, US की election की वज़े से ही आप देख पारें, पिछले एक महिने से काफी अच्छी गिरावाट यहाँ पे हमें देखने को मिली है, करीब 7-8% की यहाँ पे हमें गिरावाट देखने को मिल चुकी है, अभी market बिलकुल make और break level पे खड़ा हु है, number one is Donald Trump and second one is Kamala Harris, यह जो president बनने जा रही है, यह first time अपना election यहाँ पे लडने जा रही है, first time fight है इनकी और Donald Trump पहले भी बन चुके है, अब बात यह रहेगे कि कि किस के बनने से अपनी Indian stock market को यहाँ पे benefits होने वाला है, हम इंडियन को कब फायदा होने वाला है, इंडिया की growth story किस के साथ में attach होने वाली है, बताना चाहूंगा कि जो Donald Trump है, उनके बहुती अच्छे संबंद रहे हैं, पहले से इंडिया से, और इनके जो चाइना से जो संबंद है, वो एकदम खराब है, तो उसका कहीना कई benefits इंडिया को यहाँ पे मिलने वाला है, अगर Donald Trump यहाँ प अगर news tax rate को यहाँ पे कम करने जा रहे है, और manufacturing hub को बढ़ावा दे रहे है, और हमारे जो इनके साथ business deal है, वो इंडिया की काफी जबरदस्त है, crude oil में यहाँ पे हमें तेजी की जिगे मंदी दिखाई पड़ सकती है, अगर Donald Trump जी आते हैं, कहीना कहीं जो एक war वाली situation साफी control हमें देखने को मिल सकता है, तो यानि और और अगर मैं बात करूं, तो अपने favor में Donald Trump ही आते हुए दिखाई दे रहे हैं, बट अब बात है कि election होंगे, उसके बाद देखते हैं कौन winner होता है, और market किस तरीके से react करती है, और बताना चाहूंगा, market हमेशा, किसी भी news या किसी भी event को होने से पहले, अपने आपको already factor in कर लेती है, so as per my analysis, जितनी गिरावट होनी थी, वो हो चुकी है, अगर market में अब, election के दोरान दोस्तों, market में volatility हमें देखने को बिलेगी, but already जो events की outcome है, उसको market ने already factor in कर लिया है, FIIs ने जो पैसा निकाला है, वो इसी वज़े से निकाला है, क्योंकि election आ रहे हैं, कुछ भी वहाँ पे देखने को मिल सकता है, उन्होंने अपनी profit booking की है, और वो दुबारा से इंडिया में आएंगे, फिर से reinvest करेंगे, सारे चीजी normal होंगी, तो ज़्यादा हमें tension लेने क जरूत बिल्कुल भी नहीं है, सिफ और सिफ तीन दिन की बात है, 5th of November को election होंगे, उसके बाद result आएंगे, outcome मानी start हो जाएंगे, उसके बाद देखते हैं, market कैसा react करती है, और दोस्तों आपका क्या कहना है, अगर डोलान टरंप आते हैं, वो अगर प्रेजिजेंट बनते ह तो Indian stock market कैसा behave करेगी, कैसा react करेगी, या फिर कमला हरिश बनते हैं, तो market कैसा react करेगी, market को किस winner का इंतजार है, आप मुझे comment करके बता सकते हैं, कि किस president की वज़े से Indian stock market फिर से रफतार पकड़ सकती है, तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर अच्छी लगी हो तो like करे, अगर आप नए हैं तो channel को करे subscribe, चलिए दोस्तों मिलते हैं next video में, तब तक के लिए bye bye, take care